class twelfth का question bank आपका चल रहा था इंग्लिश का, इसमें तीसरा unseen passage देखते हैं। Fat comes in two types. Fat माने वसा, जो वसा होती है वो दो प्रकार में आती है। Omega three which is found in marine life. Omega three जो है वो आपका पाया जाता है किसमें? समुद्री जीव में। एंड ओमेगा सिक्स और omega six which is concentrated in vegetable oils, ये केंद्रित होता है किसमें? वनस्पति तेल में। तो दो टाइप क्या हो गए, ओमेगा थ्री, दूसरा omega six. The first is good, पहला जो है वो अच्छा है, ओमेगा थ्री जो समुद्री जीव से प्राप्त होता है ना वो बहुत अच्छा है। The other is plain rotten, दूसरा सादा और सड़ा हुआ है। The best source of omega three is preferably sea fish. मतलब ये है कि जो बढ़िया स्रोत जो है ओमेगा थ्री का, वो जो है उसका जो है बढ़िया स्रोत क्या है? सी फिश, यानी कि समुद्री मछली। ठीक है, the best source माने मुख्य स्रोत मान सकते हैं, अच्छा स्रोत मान सकते हैं किसका? ओमेगा थ्री का। ओमेगा थ्री कहाँ होता है? मरीन लाइफ में, है ना, समुद्री जीवों में होता है। ठीक है, और ये क्या है इसका जो है अच्छा स्रोत क्या माना गया है? समुद्री मछली मानी गई है ना, सबसे अच्छा स्रोत समुद्री मछली है। But frying it in omega six, परंतु इस सी फिश को जो है अगर आपने ओमेगा सिक्स जो है उसमें, अगर ये ओमेगा सिक्स किसमें होता है? वेजिटेबल ऑयल में। अगर इस वेजिटेबल ऑयल में इस सी फिश को जो ओमेगा थ्री का स्रोत है इसको अगर फ्राई किया गया तो वेजिटेबल ऑयल में किल्स ऑल इट्स गुडनेस, इसकी सारी जो गुण है, सारी अच्छाई जो है वो क्या हो जाएगी? समाप्त हो जाएगी। Ageing brains have low level of thiamine, है ना, थायमिन बोल सकते हैं इसको। मतलब इससे क्या होगा कि जो बढ़ती उम्र का जो दिमाग है उसमें इसका निम्न स्तर होता है थियामिन का। विच इज कॉन्सेंट्रेटेड, ये किस में होता है थियामिन? इन व्हीट जर्म, मतलब गेहूं के जो रोगाणु होते हैं, एंड ब्रेन्स जो चोकर होता है अनाज का, नट्स है ना, मीट एंड सीरियल्स मतलब मांस में और अनाजों में होता है, है ना। जो थियामिन होता है वो इसमें, इसमें केंद्रित होता है। More good brain food comes from liver, milk and almonds which are rich in riboflavin and extremely good for memory. और जो अच्छा भोजन है दिमाग के लिए वो कहाँ से आता है? वो आता है लीवर से, दूध से और बादाम से। और ये जो चीज़ें हैं लीवर, मिल्क एंड है ना, बादाम, which are rich in riboflavin and extremely good for memory. और इन चीज़ों में जो है राइबोफ्लेविन जो है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो है अच्छा होता है दिमाग के लिए, वो पाया जाता है इसमें। ठीक है, Carotene available in deep green leafy vegetables and fruits is also good for geriatric brains. मतलब ये है कि कैरोटीन जो होता है वो ग्रीन लीफी मतलब हरी पत्तेदार सब्जियों में अवेलेबल होता है, ठीक है, और फलों में होता है। और ये अच्छा किसके लिए होता है, जो ज़्यादा उम्र वाले लोग होते हैं उनके दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है। So is a high iron diet. It can make old brains gallop hyper actively like young ones. इसलिए जो हाई आयरन की जो डाइट होती है ना, उससे कोई भी जो है ना, it can make old brains, जो बूढ़े मस्तिष्क वाले लोग होते हैं, जो बूढ़े होते हैं उम्र में, वो भी कैसे हो सकते हैं, यंग वंस, मतलब तेज तर्राट है ना, हाइपर एक्टिव मतलब बिल्कुल एक एक्टिव हो जाते हैं वो, कैसे युवाओं की भांति वो इस हाई आयरन डाइट से जवान हो सकते हैं, ठीक है। आयरन कम्स फ्रॉम ग्रीन्स, मतलब आयरन किस में होता है, आयरन जो आता है वो ग्रीन्स का मतलब साग होता है, मतलब वही हरी पत्तेदार सब्जियों में। लीवर है ना, शेल फिश मतलब वही समुद्री मछली जिसके बारे में हम बात कर रहे थे ऊपर, है ना, रेड, ठीक है, रेड मीट मतलब वही मांस, एंड सोयाबीन्स जो सोयाबीन होती है उसमें, सी फूड मतलब जितना ही समुद्री भोजन होता है जिसमें केकड़े और ये मछलियाँ वछलियाँ सब, वेरी हाई इन आयरन, इसमें ज़्यादा मात्रा में आयरन होता है। Is an excellent diet supplement, और ये क्या होता है, ये एक पूरक आहार होता है, एक उत्कृष्ट पूरक आहार होता है। The Newsy, the New England Journal of Medicine reported in its May 1985 issue that 30 grams of fish a day could result in a dramatic drop in the chances of acquiring cardiovascular disease. मतलब ये है कि न्यू इंग्लैंड के जर्नल मेडिसिन ने एक रिपोर्ट दी है वो मई उन्नीस सौ पिचासी में, उसमें ये बताया गया है कि 30 ग्राम जो फिश है, 30 ग्राम जो मछली है, उसको यदि प्रतिदिन अगर खाया जाए तो रिजल्ट क्या मिलेगा, उसमें एक गिरावट होगी, नाटकीय ढंग से गिरावट होगी, और चांसेस क्या हो जाएंगे, जो हृदय के जितने भी रोग हैं उनमें गिरावट देखने को मिलेगी। यहाँ लिखा ना कार्डियोवास्कुलर का मतलब होता है कि कार्डियोलॉजी मतलब वही एक प्रकार से आपके हृदय की वाहिनियाँ जो है तंत्र, पूरा हृदय का सिस्टम है, उसकी बीमारियां बिल्कुल उसके चांसेस में गिरावट होगी। सी फिश पर्टिकुलरली, सेल फिश मतलब समुद्री मछली, और उसमें विशेष रूप से कौन सी, सेल फिश, क्रैब्स माने केकड़े, ठीक है, और mackerel and sardines are more effective than riverine fish. ये सब प्रभावशाली है किससे, जो नदी की मछलियाँ होती हैं ना उनसे ज़्यादा ये सब क्या होते हैं, अधिक प्रभावी होते हैं। Because क्योंकि ये सभी समुद्री जीव है, और यहाँ है ना रिवरिन फिश मतलब सम-, नदी की मछली से ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। Because the latter is more vulnerable of chemical effluents, मतलब ये है क्योंकि ये जो है रासायनिक जो अपशिष्ट होते हैं ना, केमिकल, उनसे उनके प्रति ज़्यादा संवेदनशील होते हैं, इसलिए। चलिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Almonds are rich in riboflavin and are good for, जो बादाम जो होती है वो राइबोफ्लेविन से भरपूर होती है और ये अच्छा होती है किसके लिए, तो यहाँ देखेंगे हम दिमाग के लिए, मेमोरी के लिए बहुत अच्छा होती है, अच्छी होती है। है गेरियोटिक, गेरियोटिक का मतलब होता है कि जो वृद्ध व्यक्ति होते हैं उनके दिमाग से संबंधित है, तो यहाँ पर आपका आएगा ओल्ड पीपल, है ना। Thirty grams of a fish a day could result, तीस ग्राम जो है मछली का परिणाम हो सकता है, क्या हो सकता है, तो ये उससे क्या होगा कि जो आपके हार्ट डिजीज, जो हृदय की बीमारियां हैं, उनके चांसेस कम होंगे, यानी उनमें गिरावट होगी, ठीक है, हृदय रोग होने की संभावना में गिरावट होगी। ये सी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा। अगला है अपना कार्डियोवेस्कुलर रिलेट्स टू, जो है कार्डियोवेस्कुलर का संबंध है किससे है, तो यहाँ पर है आपका हार्ट एंड ब्लड वेसल्स, ठीक है, दिल और रक्त वाहिनियों से। The best source of omega three fat is found, मतलब मुख्य स्रोत जो है, सबसे अच्छा स्रोत माना गया ओमेगा थ्री का, वो क्या है आपका सी फिश, समुद्री मछली।